हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। Reliance Foundation School से वैकेंसी का नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। टाइम्स ऑफ इंडिया में 4 दिसंबर को जो है एडवर्टीजमेंट पब्लिश हुआ है। सभी विषयों में वैकेंसी है, सभी पोस्ट में। सैलरी जो है सेवन्थ पे स्केल के अकॉर्डिंग जो है इसमें रहने वाली है। रहने की सुविधा जो है यानी आवास की जो सुविधा है उन्हीं कैंडिडेट को प्रोवाइड होगी जो कि बाहरी राज्य के होंगे। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है आप लोगों को अप्लाई करते समय। चलिए देख लेते हैं वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो किस राज्य से है, क्योंकि रिलायंस फाउंडेशन के स्कूल जो है कई राज्यों में हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को जब ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके दिखाऊं, गुजरात में जो है सबसे ज़्यादा इनके स्कूल चल रहे हैं। गुजरात, सूरत, जामनगर, रायगढ़ में तीन स्कूल हैं। उसके बाद जो है बड़ोदरा में है तीन स्कूल, नवी मुंबई में है, ठीक है। इस तरीके से वैकेंसी जो है फ़िलहाल जो चार दिसंबर को यानी आज की ही डेट में टाइम्स ऑफ इंडिया में जो है पब्लिश की गई है। मैं आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके सारी चीज़ें जो है दिखाने वाली हूँ। तो इसमें जो है करियर सेक्शन आपको सबसे ऊपर दिखेगा राइट साइड में, इस पर क्लिक करेंगे। अप्लाई करने का ऑप्शन सबसे ऊपर दिया गया है, ये रहा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आप लोग ये पूरा फिल करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है मोती खावड़ी जामनगर गुजरात में है। Vice principal for primary school के लिए क्वालिफिकेशन देखें, पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना चाहिए, 10 से 12 साल का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए। हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस मिडिल स्कूल के लिए पोस्ट ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएट हो आप, साथ में बीएड हो, 8 से 10 साल का आपका टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। असिस्टेंट हेडमास्टर की हेडमिस्ट्रेस की वैकेंसी है प्री प्राइमरी स्कूल के लिए, तो इसमें 5 से 7 साल का अनुभव चाहिए और ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में ई सी सी ई डी आपने जो है डिप्लोमा किया हो। असिस्टेंट हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस की वैकेंसी प्राइमरी स्कूल के लिए है, तो इसमें भी 5 से 7 साल का अनुभव बीएड के साथ में। प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए वैकेंसी है, कोई भी अनुभव इसमें नहीं चाहिए। प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए कोई अनुभव नहीं चाहिए। ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास जो है प्राइमरी लेवल का, प्री प्राइमरी लेवल का जो है डिप्लोमा डिग्री, ठीक है, ई सी सी ई डी या फिर इसके इक्विवेलेंट जैसे एन टी टी हो गया, तो आप आवेदन कर सकते हैं। प्राइमरी टीचर्स में सभी विषयों में वैकेंसी है, ग्रेजुएशन के साथ में बीएड। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में वैकेंसी है सभी विषयों में, तो ग्रेजुएट हो या पोस्ट ग्रेजुएट हो आप, साथ में बीएड होना ज़रूरी है। ctet या टेट जो है बिल्कुल यहाँ पर नहीं मांगा गया है, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स सभी विषयों में है, तो पोस्ट ग्रेजुएट के साथ में बीएड होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि pre primary, primary, trained graduate teacher और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए fresher बिल्कुल एलिजिबल हैं, कोई अनुभव नहीं चाहिए।
उसके बाद रोबोटिक टीचर की वैकेंसी है। एक्टिविटी टीचर्स में देखें, बहुत सारे कैंडिडेट जो है कहते हैं म्यूज़िक में वैकेंसी आए, आर्ट एंड क्राफ्ट या ड्राइंग में वैकेंसी आए, तो यहाँ पर वैकेंसी है, बिना अनुभव के आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन की हो और इसकी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए म्यूज़िक में, डांस में, ड्रामा में या आर्ट एंड क्राफ्ट में। स्पेशल एडुकेटर की जो वैकेंसी है तो ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड आपका स्पेशल एजुकेशन में किया होना ज़रूरी है। काउंसलर की वैकेंसी है पोस्ट ग्रेजुएट साइकोलॉजी में या फिर ग्रेजुएट अगर आप हैं तो पीजी डिप्लोमा काउंसलिंग साइकोलॉजी में होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट साइकोलॉजी में किया है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर लाइब्रेरियन की वैकेंसी है, पाँच से सात साल का अनुभव होना चाहिए। IT manager के लिए पाँच से सात साल का अनुभव, IT executive के लिए दो से तीन साल का एक्सपीरियंस, एचआर मैनेजर के लिए पाँच से सात साल का अनुभव, ऑफिस असिस्टेंट के लिए दो या तीन साल का अनुभव इसमें ज़रूरी रहेगा, ठीक है। तो अनुभव जो है किसमें नहीं चाहिए, fresher कहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, तो प्री प्राइमरी में कर सकते हैं आप लोग। आपके पास ईसीईडी या फिर एनटीटी, ठीक है, बीएड नर्सरी किया हो तो आप आवेदन कर सकते हैं। प्राइमरी टीचर्स के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए कर सकते हैं और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए कर सकते हैं। यहाँ पर सेवन पे कमीशन के अकॉर्डिंग जो है सैलरी रहेगी। Accommodation for deserving out station candidate, अब गुजरात राज्य के बाहर के जो कैंडिडेट अगर आवेदन करते हैं तो उनको रहने की सुविधा प्रोवाइड होगी। अब देखें जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं कैसे अप्लाई करना है, स्टार्टिंग में भी मैंने आप लोगों को बता दिया। ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना है Reliance Foundation School की, जामनगर गुजरात के नीचे आएंगे तो यहाँ पर, यहाँ अगर नहीं दिखे तो ये एरो बना हुआ है, इस पर आप लोग जाएंगे और जैसे ही जामनगर गुजरात, ये देखिए, ठीक है, तो इस पर जो है आप क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर करियर सेक्शन है, इस पर क्लिक करना है। बहुत ही जो है आ, सही तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बता रही हूँ। करियर सेक्शन पर क्लिक करना है, ये पूरा नोटिफिकेशन आएगा। नोटिफिकेशन में जो भी मेंशन है वो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। Apply to staff position click here, तो ये है क्लिक here, या ऑनलाइन जो है आप लोगों को फिल करना है। ये सारा फिल करेंगे। जहाँ पर स्टार मार्क लगा हुआ है, ये रेड कलर में स्टार मार्क लगा हुआ है, इसको आप ज़रूर फिल करेंगे। यहाँ पर जो है अपनी फाइल अपलोड कर देंगे, ठीक है। और लास्ट में जो आपको क्या करना है, बिल्कुल लास्ट में ये सबमिट का ऑप्शन है, इस पर सबमिट करना है, ठीक है, पूरा फिल करने के बाद। एड्रेस जो है, जो भी कैंडिडेट जानना चाहें, Kokilaben Dhirubhai Ambani Reliance Foundation School, Reliance Greens, Moti Khavdi, Jamnagar, Gujarat, यहाँ पर है, ठीक है। ईमेल एड्रेस नीचे दिया हुआ है, टेलीफोन नंबर दिया हुआ है। बाकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए, और भी वैकेंसी आती है, बिल्कुल आप लोगों को बताई जाएगी। Thank you.